जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है फिलिप्पियों की पत्री, उसका दूसरा अध्याय और उसका छठा, सातवां और आठवां वचन। वचन कहता है, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होते हुए भी परमेश्वर के समान होने को अपने अधिकार में रखने की वस्तु ना समझा, उसने अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया कि दास का स्वरूप धारण कर मनुष्य की समानता में हो गया। इस प्रकार मनुष्य के रूप में प्रकट होकर स्वयं को दीन किया और यहां तक आज्ञाकारी रहा कि मृत्यु वरन क्रूस की मृत्यु भी सहन कर ली। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे वचन अद्भुत हैं और महान हैं और हमें ज्ञान प्रदान करते हैं। परमेश्वर धन्यवाद। ये वचन हमें बताता है कि यीशु मसीह जब धरती पर आए थे तो उन्होंने कौन सा स्वरूप धारण किया था, किस स्वरूप की बात कर रहे हैं यीशु मसीह? वो स्वरूप जो परमेश्वर के स्वर्ग के राज्य की के दरवाजे को हमारे जीवन में खोलता है, वो स्वरूप है दीनता का। इसलिए मत्ती 5:3 में लिखा हुआ है, धन्य है वो पुरुष जो मन का दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। यीशु मसीह बताने आए थे कि स्वर्ग यहीं पर है, स्वर्ग हमारे बीच में लेकर आए यीशु मसीह। हालेलुया। इस धरती पर जब उसने हमको नया किया, हमें पूरी तरीके से परिवर्तित किया, उसने बताया कि स्वर्ग यहीं है, हमें दीनता के साथ चलना है। और यही हुआ था क्रूसीफाइड होने से पहले उस रविवार को यरूशलेम की यात्रा, विजय यात्रा के दौरान यीशु मसीह ने एक गधे के बच्चे को चुना और उस गधे के बच्चे पर सवारी की। हालेलुया। और बताया कि तुम मुझे यहूदियों का राजा कहते हो, तुम मुझे संसार का राजा कह, कहते हो, तुम मुझे संसार का राजा बनाना चाहते हो, लेकिन मैं, मैं लोगों के दिलों में राज करना चाहता हूँ, मैं जीवन को परिवर्तित करना चाहता हूँ, मैं गधे पर सवारी करके आ रहा हूँ तुम्हें बताने के लिए कि वो परमेश्वर जो मनुष्य का रूप धारण करके धरती पर आया, वो आपसे कितना प्रेम करता है। दीनता ही उसका मुकुट है, दीनता ही उसका गहना है, नम्रता, नम्रता ही उसका गहना है, उसका गुण है। और वो दीनता और नम्रता के साथ आपसे प्यार करता है। और यही दृश्य जब हम उस यात्रा में देखते हैं कि लोगों ने अपने कपड़े उतार कर उस गधे के नीचे कर दिए, वो उस, उस यात्रा में, उस सड़क पर, उस राह पर अपने कपड़े बिछा रहे थे, खजूर की जो टहनियाँ थी वो बिछा रहे थे और ये बता रहे थे कि दीनता ही है जिसने हमें जीवन दिया है, दीनता के द्वारा ही हमने यीशु को पहचाना है। क्योंकि जब तक आप दीन नहीं बनेंगे मेरे भाई, तब तक यीशु मसीह की उपस्थिति को आप नहीं महसूस कर पाएंगे। जब तक आप दीनता के साथ जीवन नहीं बिताएंगे, तब तक परमेश्वर के जो नियम है, परमेश्वर के जो कानून है, परमेश्वर के जो वचन है, उसको समझ नहीं पाएंगे। इसलिए दीनता का होना बहुत ज़रूरी है। वो दृश्य जो गधे पर बैठा हुआ यीशु मसीह यरूशलेम में विजय यात्रा कर रहा है और फारसी आकर कहते हैं कि चुप करा अपने चेलों को। और यीशु मसीह कहता है अगर ये चुप हो गए तो पत्थर बोल उठेंगे। यस, वो पत्थर बोलेंगे कि परमेश्वर ही है, यीशु ही परमेश्वर का पुत्र है। वो पत्थर बोलेंगे कि दीनता में ही सुख है। वो पत्थर बोलेंगे कि जीवन में सत्य कौन है? यीशु मसीह। मार्ग किसका है? यीशु मसीह का। जीवन किसमें है? यीशु मसीह में। वो पत्थर बोल उठेंगे। इसलिए चुप मत कराओ, अंतिम समय है। जानो कि यीशु मसीह कौन है, जानो कि परमेश्वर कौन है, जानो कि परमेश्वर की इच्छा क्या है, जानो कि परमेश्वर आपसे क्या चाहता है, आपसे कितना प्रेम करता है। और उसने प्रेम करने के लिए, आपको पाने के लिए अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया क्रूस पर। और उस बलिदान को हम कभी ना भूलें, उस बलिदान को हम महसूस करें, उसके, उसके त्याग को हम महसूस करें, उसके प्यार को हम महसूस करें। और वही महसूसीकरण यीशु मसीह बताना चाहता है अपनी उस यात्रा के द्वारा, अपनी उस यात्रा के द्वारा। इसलिए उस परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए आज का दिन पवित्र अपने मन में, अपने मन में उस पवित्रता को लाते हुए हम आज का दिन बिताएं और दुनिया को बताएं कि हमारा यीशु कितना महान है। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम के लिए, तो महिमा और आदर के योग्य है, तेरे जैसा कोई नहीं। पिता परमेश्वर, हम धन्य हुए, हम धन्य हुए। होशाना धन्य है जो, जो प्रभु के नाम से आता है। हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में। आमीन, आमीन, आमीन।